नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हनुमान और आप देख रहे हैं study with HP Swami official YouTube channel. Friends, Rajasthan की एक और भर्ती पशुधन सहायक भर्ती, जिसका काफ़ी जो समय से विद्यार्थियों को इंतजार था। दोस्तों यह भर्ती जो है बारहवीं पास है। अगर आप बारहवीं पास है तो आप भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इसमें सेलेक्ट होते हैं तो आपकी सैलरी जो है पचासी हज़ार रुपये मंथ रहने वाली है। जी हाँ दोस्तों, इसकी लास्ट डेट जो है सत्रह चार दो हज़ार बाईस है। यह ऑल इंडिया जॉब है। आप अगर भारत के किसी भी राज्य से बिलोंग करते हो, चाहे आप गुजरात से हो, चाहे आप महाराष्ट्र, चाहे आप राजस्थान से, तो दोस्तों आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। और इसकी पोस्टों की बात करें तो 1100 प्लस, जी हाँ दोस्तों, इसकी जो है बहुत बड़ी पोस्ट है, जो है बम्पर भर्ती आ चुकी है इस साल की। दोस्तों ये जो पशुधन सहायक भर्ती की, जिसमें पचासी हज़ार रुपये पर मंथ आपको जो है सैलरी मिलने वाली है। दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा, इसमें हम आपको जो है संपूर्ण जानकारी स्टेप बाय स्टेप देने वाले हैं, जैसा कि क्या आपका सिलेक्शन प्रोसेसर रहेगा, क्या आपका एग्जाम का डेट रहेगा और क्या आपकी जो है यहाँ पे परीक्षा शुल्क रहने वाली है। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करें तो दोस्तों एक बार चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि आगे आने वाला नोटिफिकेशन गवर्नमेंट सरकारी का नौकरी का नोटिफिकेशन आपको जो है सबसे पहले प्राप्त हो जाए। दोस्तों अभी आपका समय खराब नहीं करते हुए फटाफट ले चलते हैं आपको इसकी संपूर्ण जानकारी तरफ। जैसा कि आप देख सकते हैं, स्टार्टिंग डेट की बात करते हैं तो इसका जो फॉर्म भरने का जो ऑनलाइन जो एग्जाम फॉर्म भरने की जो डेट है उन्नीस तीन दो हज़ार बाईस है। जी हाँ दोस्तों, आपको जो अप्लाई केवल ऑनलाइन मोड में ही करना है, जिसकी उन्नीस तीन दो हज़ार लास्ट डेट है। और अब आपकी लास्ट डेट की बात करें तो सत्रह चार दो हज़ार बाईस, जैसा कि हमने आपको पहले बताया था, थंबनेल में भी आपने देखा होगा। दोस्तों आप 19 मार्च 2022 से लेके आप 17 अप्रैल 2022 तक इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और आपका जो एग्जाम होने की जो डेट है चार छः दो हज़ार बाईस को, जी हाँ दोस्तों 4 जून 2022 को आपका जो एग्जाम होने की जो है संभावनाएं हैं। दोस्तों अब नेक्स्ट बात करते हैं आपकी एप्लीकेशन फीस की। जी हाँ दोस्तों, अगर आप ओबीसी जनरल कैंडिडेट्स हैं तो आपकी जो एप्लीकेशन फीस चार सौ पचास रुपये रहने वाली है। वहीं अगर आप ओबीसी नॉन क्लेमेबल अगर स्टूडेंट्स हैं तो आपकी फीस यहाँ पे जो है तीन सौ पचास रुपये रहने वाली है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप एस सी एस टी कैंडिडेट्स हैं तो आपकी फीस दो सौ पचास रुपये रहने वाली है। और फ्रेंड्स अब बात करते हैं आपकी जो पेमेंट मोड का, तो आपका जो पेमेंट का मोड रहेगा वो ऑनलाइन रहेगा, जहां से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जिस भी ई मित्रा से आप इसमें अप्लाई करेंगे तो वहां पर जो है पेमेंट आपको जो है थ्रू क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग के थ्रू जो है आप इसमें जो है पेमेंट कर सकते हैं। दोस्तों अब नेक्स्ट बात करते हैं आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस की। जी हाँ दोस्तों, अगर आप बारहवीं पास है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों ये पशुधन सहायक भर्ती है तो इसमें आपको जो बारहवीं में जो physics, chemistry, biology, horticulture, animal जो इनके जो है बायोलॉजी वगैरह जो उनके जो है दोस्तों अगर आपके पास ये फिजिक्स, केमिस्ट्री या हॉर्टिकल्चर है, एनिमल हस्बेंड्री है, अगर आपके पास ये इन सब्जेक्ट में अगर आपने बारहवीं की है तो दोस्तों आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं और फाइनली दोस्तों आप जो सरकारी और गवर्नमेंट जो है आदमी बन सकते हैं। दोस्तों अब नेक्स्ट बात करते हैं आपकी एज की लिमिट की। जी हाँ दोस्तों, आप 18 से 40 साल तक इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आप 18 साल के हो चुके हैं और 40 साल से एक दिन भी कम है तो दोस्तों आप अभी इसमें जो है अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, और ऐसे अपडेट पाने के लिए हमारे इस चैनल को आज ही अभी सब्सक्राइब करें दोस्तों, और पास में बेल आइकन को है जो उसको जरूर दबाएं ताकि आगे आने वाला गवर्नमेंट सरकारी नौकरी का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। दोस्तों आज के लिए धन्यवाद।